Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, अपने पिछले वीडियो में सेवेंथ अगस्त के वीडियो में मैं बताया था ready to book profit at eight ten. उसके अंदर मैं आपको ये भी एनालिसिस दिया, आप जाके वीडियो देख सकते हैं। ये भी एनालिसिस दिया कि एट टेन का हम लोग ट्रेलिंग लगाते हुए, एट टेन का ट्रेलिंग लगाते हुए eight twenty, eight forty, eight sixty five लेके चलेंगे। स्टॉक के अंदर प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल के हिसाब से स्टॉक का हाई क्या लगा, एट फिफ्टी एट सेवन लगा, एट फिफ्टी सेवन लगा। उसके बाद एट फोर्टी का हम लोगों को ट्रेलिंग का प्रॉफिट बुकिंग हो गया वोल्टास में। अभी हमारे पूरे टारगेट हो गए अचीव। अभी टारगेट अचीव होने के बाद वोल्टास एक जगह पे स्टे कर रहा है जो स्टे सही नहीं है, और यहाँ पे वोल्टास में मैं एक सेलिंग देख रहा हूँ। सेलिंग देखने के पीछे रीजन है कि सेम ब्रेकडाउन लेवल 54 का, 854 का, उसके बाद यहाँ पे उसका प्रीवियस ट्रेडेड वैल्यू से रिजेक्ट जो हो रहा है, यहाँ पे हम लोगों को और एक रिजेक्ट वैल्यू दे रहा है, जो रिजेक्ट वैल्यू में हम लोगों को कई मल्टीपल प्राइस निकल के आ रहे हैं। अभी वो कैंडल ही बताएगा कि 817 को ब्रेक करेगा या 805 को ब्रेक करेगा। तो मेरे हिसाब से जो मैं लेवल देख रहा हूँ वो लेवल मैं ब्रेकआउट का ये देख रहा हूँ। अगर स्टॉक ये वाला लेवल ब्रेकआउट का ब्रेक कर रहा है 807, तो स्टॉक के अंदर सेलिंग कंटिन्यू होगा, और स्टॉक के अंदर अगर बाइंग भी होगा तो ये लेवल के नीचे तो जाने से होगा या ये लेवल के सपोर्ट पे होगा। अगर मैं एमएसीडी देखूं तो एमएसीडी के अंदर कंप्लीटली वोल्टास में इम्प्रॉपर बाइंग है बायर को ट्रैप करने का। इसका मतलब ये है कि स्टॉक 807 के नीचे जाने वाला है दोस्तों। और जो भी फ्रेश बाइंग किए हैं मैं सजेस्ट कर लूंगा, नज़दीक बाइंग है, पाँच रुपये छः रुपये लॉस से निकल जाओ, वरना अगर लॉस होल्ड करना होगा तो आपको 754 से लेकर 760 तक स्टॉक के अंदर मैं देख रहा हूँ fall. And stock RSI 60 break करते हुए फिर से ओवरबॉट नहीं हुआ है। इसका मतलब ये है कि स्टॉक यहाँ पे डिप्रिसिएट होने वाला है। अगर एक बार वैल्यू स्टॉक का डिप्रिसिएट हो गया तो स्टॉक के अंदर ऊपर के तरफ लेवल्स काफी कम दिखेंगे दोस्तों। तो नीचे के तरफ जो लेवल्स हैं, नीचे के तरफ जो लेवल्स है वो लेवल ये है, और ऊपर के तरफ जो लेवल है वो लेवल ये है दोस्तों, 807 एंड 758 के लेवल है। एंड मार्केट में अगर in between in between support पे काम करना है तो वो ये सपोर्ट पे काम करेगा, जो लेवल है हमारा 776। इसका मतलब ये है कि स्टॉक के अंदर 776 से लेके 758 के इन बिटवीन हम लोगों को फ्रेश बाइंग मिलेगा, उससे पहले नहीं मिलेगा। अगर ये कुछ इम्प्रॉपर बाइंग देना चाहता है तो 807 पे जाके ही ब्रेकआउट देना है, इन बिटवीन स्टॉक कहीं पर भी ब्रेकआउट दे नहीं सकता दोस्तों। तो यही था मेरा अपडेट वोल्टास पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.